Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे से होंगे।
और आज कितने दिनों के बाद मुझे फ़ुर्सत मिली ये वीडियो डालने की। ये वीडियो मैंने पता नहीं दो तीन हफ़्ते पहले से रिकॉर्ड करती आ रही हूँ और आज जाके मैंने इसको पूरा किया और मैं अभी आपको दिखा रही हूँ ये नया वाला वॉलपेपर जो मैंने लगाया हुआ है, पुराना निकल रहा था तो मैंने इसको चेंज कर दिया। और थोड़े से plants आजकल गर्मी है ना बाहर तो अंदर रख लेती हूँ। और ये मैंने एक डिब्बा था खाली मेरे पास पड़ा हुआ, इसको मैंने थोड़ा सा कलर कर दिया तो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है ग्रीन और रेड का। जब मैंने ये शूट किया था उस टाइम काफ़ी बारिशें हो रही थी और मौसम ख़राब हो रहा था तो plants की मिट्टी सूख नहीं रही थी अच्छे से ताकि मैं और पानी दे सकूँ। आज थोड़ा मौसम क्लियर था तो मिट्टी थोड़ी सूखी सूखी लग रही है और मैं ये plants आपको दिखा रही हूँ ना, ये पता नहीं छः सात महीने बाद इनमें नए पत्ते दिखे, मुझे लगा कि इनका कुछ नहीं होने वाला है। बट you know कई बार आपको पेशेंस चाहिए होता है अपने plants के साथ, रिश्तों के साथ और पता नहीं किस किस के साथ। तो ये देखिए फूलों वाला नया प्लांट मैं लेके आई हूँ क्योंकि मेरी गार्डन में फूल वाले plants थे ही नहीं। तो आज मैं अपने plants के लिए नई चीज़ ट्राई करने वाली हूँ। ये नीम खली का सॉल्यूशन मैंने बनाया, तीन दिन से रखा हुआ था और उसके बाद एक कप नीम खली ये सॉल्यूशन को मैं तीन गुना पानी में डालने वाली हूँ। तो सब मैंने इंटरनेट से देखा है कैसे कैसे, बस मैं इस एक्सपेरिमेंट को कर रही हूँ क्योंकि ना मुझे ऐसा लग रहा है कि plants के सॉइल में इंसेक्ट्स आ गए हैं। तो जो भी इंसेक्ट्स होते हैं तो इनके लिए नीम खली देना चाहिए, डायरेक्ट भी दे सकते हैं और पानी में डाल के भी दे सकते हैं क्योंकि गर्मियों में ठीक रहता है पानी में डाल के देने से। तो ये बच गया है, इसको धीरे धीरे ख़त्म कर दूंगी और नेक्स्ट डे है, पता नहीं उससे नेक्स्ट डे है, पर आज मौसम देखिए बाहर सुबह सुबह बहुत ज़्यादा धुंध पड़ी हुई है तो एकदम मन खुश हो जाता है जब आप ऐसे देखते हैं मई के महीने में बाहर धुंध पड़ी हुई है, ठंडा है थोड़ा मौसम। तो फ्रेंड्स अच्छे बारिशों वाले दिन चले गए हैं और भयंकर गर्मी स्टार्ट हो चुकी है और ये मैं पोस्टर दिखा रही हूँ, देखिए दीवार भी गंदी हो गई है तो ये छूटता रहता है ना इसको, फिर मैं चिपकाती रहती हूँ। तो आज मैंने सोचा है इसको ज़रा छुड़ा ही दिया जाए और इसका कुछ मेक ओवर किया जाए। बहुत सालों से मैंने लगाया हुआ है ये और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब एंट्रेंस पे शिवजी भगवान का पोस्टर दिखता है बड़ा सा। तो मैं ऑनलाइन देख रही थी, मुझे बहुत सारे दिखे बड़े बड़े पोस्टर्स फ्रेम के साथ, पर उनका प्राइस भी फिर फ्रेंड्स बड़ा बड़ा ही हो जाता है। तो मैंने सोचा यही ठीक है, इसको ही थोड़ा अपने स्टाइल में करते हैं कुछ। और मेरे पास वॉशिंग मशीन का ये खाली box भी पड़ा हुआ था तो आज मैं इसे भी यूज़ कर लूँगी और इसके अंदर पता नहीं क्या क्या डाल के रखा है मैंने। तो ये जो cardboard है ये इस पोस्टर के पीछे मैं लगा दूँगी ताकि ये थोड़ा हार्ड सा हो जाए। तो यही cardboard मैंने स्ट्राइप्स में काट दिया है और बस ऐसे फ्रेम की तरह मैंने इसके चारों ओर लगा दिया है। तो बहुत अच्छा लुक आ रहा है ऐसे भी, पर थोड़ा सा अच्छा सा फिनिश देने के लिए मैं टिश्यू पेपर लगा रही हूँ इन फ्रेम्स के अराउंड। तो इससे क्या होता है, कलर भी बहुत अच्छे से हो जाता है। तो बस अब चिपकाने की बारी आ गई है, चिपका देते हैं और थोड़ा सा इसको अलाइन करना पड़ेगा।
इधर उधर से कहीं से ज़्यादा है, कहीं से कम है तो इसको काट लेंगे। तो जो cardboard मैंने काटा था वो मैक्सिमम इसमें रीयूज़ हो गया है तो मुझे तसल्ली हो गई कि वो भी यूज़ हो गया है। और देखिए फ्रेम बन गया है, अब इसको कलर करते हैं। मैं सोच रही हूँ ब्लैक कलर करती हूँ और मैं कर भी रही हूँ। ब्लैक और ब्लू का कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा। इसमें अंदर पिक्चर में ना गोल्डन डिटेल्स हैं तो मैं सोच रही हूँ फ्रेम को थोड़ा गोल्डन लुक भी दे देते हैं। तो स्पॉन्ज से मैं थोड़ा थोड़ा इसको डैप डैप कर रही हूँ तो इस तरह मैंने थोड़ी सी लाइंस भी बना दी हैं ताकि थोड़ा सा मैच कर जाए। तो ये फाइनल लुक है अब इस पिक्चर का। तो वहीं मशीन के पैकेजिंग में इस तरह के थर्मोकोल्स भी आते ही हैं। तो मैंने रखे हुए थे कि मैं इनका कुछ बनाऊंगी और इसकी शेप कुछ अलग ही थी तो मुझे लगा इसको तो यूज़ कर ही सकते हैं, कुछ ना कुछ बना सकते हैं इसका। तो मैं बस इसको ऐसे दो खिड़कियों की तरह बना रही हूँ, एक का थोड़ा सा अलग स्टाइल है, दूसरे का अलग। तो इसको अब खिड़की का लुक देने के लिए लकड़ी का कलर करना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने ब्राउन कलर चूज़ किया है और मैं पहले एक्रेलिक कलर से पेंट कर रही थी और फिर मैंने वाटर कलर पे स्विच कर दिया क्योंकि सेम ही लुक आ रहा था और इस पर आप वाटर कलर भी कर सकते हैं। थोड़ा लेयरिंग ज़्यादा करनी पड़ती है, थोड़ा ज़्यादा थिक कलर करना पड़ता है और उसके बाद थोड़ा सा डार्क ब्राउन से इसको शेड कर दिया हुआ है ताकि ये ऐसा लगे कि सच में ही लकड़ी है। thermocoal तो और भी बचा हुआ है तो कुछ को मैंने बॉटल की शेप में काट लिया। देखिए मैं वाटर कलर ही कर रही हूँ, अभी मैंने ये ब्लू कलर किया हुआ है और ये साइज़ में छोटे छोटे काटे हैं और इसको थोड़ा सा डेकोरेट भी कर ही लेते हैं। तो इस तरह देखिए बन गया ना एक छोटा सा पीस। और इसी तरह thermocoal को घर की शेप में भी काट लिया है, इसको भी कलर कर लेंगे। और ये नेक्स्ट चीज़ मैंने ली है इजी की बॉटल और इसको थोड़ा सा काट के अच्छी शेप बना लेते हैं। कलर इसका पहले से ही बहुत सुंदर होता है, लाइट ब्लू, तो इसमें थोड़े से रेड कलर के फ्लावर्स वगैरह बना देंगे ताकि ये थोड़ा उभर के सुंदर लगे। और नेक्स्ट जो मैंने चीज़ ली है ये cardboard के वो होते हैं ना बॉक्सेस आते हैं, उनका ढक्कन है ये, तो गोल है। इसको थोड़ा सा मैंने जेसो लगा दिया है क्योंकि मैं इसके ऊपर कलर करने वाली हूँ। तो इस पर मैं कुछ सर्कल्स ड्रॉ कर रही हूँ, कोई भी पैटर्न बना सकते हैं। तो मेरा आइडिया ऐसा है कि जैसे प्लेट्स पे करते हैं पेंटिंग, वैसे करना चाह रही हूँ मैं। तो मेरे सर्कल्स बन गए हैं ये और मैं इस पर रैंडम कलर्स यूज़ कर रही हूँ। और सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग तो मुझे ये लगा कि जैसे ब्लू पे वाइट कलर करते हैं ना, कितना सुंदर लगता है। ऐसे क्रॉकरीज भी आती हैं आजकल। नेक्स्ट मैं ग्लू गन से ही छोटी छोटी पत्तियां बनाने का ट्राई कर रही हूँ। तो मैंने प्लास्टिक पे बनाने का ट्राई किया है। देखिए प्लास्टिक पे अच्छे से निकलेंगी नहीं, अगर आपने मोटी मोटी रखी है तो बहुत अच्छे से निकल जाती है। अदरवाइज़ आप ग्लास के ऊपर बनाएं, थोड़ा सा ऑयल लगा के बहुत अच्छे से निकल जाती हैं। तो मेरी ऐसी ऐसी बन गई हैं, तो इसके ऊपर अब ग्रीन कलर कर लेते हैं, इनको मैं बाद में यूज़ करूँगी। वैसे ही thermocoal का एक सर्कल सा काट लिया था, इसके ऊपर बस ऐसे ही चेहरा सा बना देंगे, स्माइली सा। और इसी तरह मैंने हींग की डिबिया ले रखी है, इस पर भी थोड़ी सी कलरिंग कर दूँगी। और चलिए अब फाइनली इसको लगाते हैं। मैंने डबल टेप की हेल्प से इसको दीवार पर चिपका दिया है।
तो चलिए अब ये छोटे छोटे décor पीसेस हमने बनाए हैं, इनको रखते हैं। ये देखिए वो पत्तियाँ मैंने यहाँ यूज़ की हैं, इसकी जगह आप आर्टिफिशियल फ्लावर्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो सब कुछ सजा दिया है और ये लास्ट वाले में मैंने हींग का डिब्बा जो कलर कर दिया है वो रख दिया है। तो फ्रेंड्स क्योंकि ये शेल्फ़ बनी है thermocoal की तो सब कुछ लाइट वेट ही होना चाहिए, तो सारे décor पीसेस काफ़ी लाइट हैं वेट में। और देखिए इसका फाइनल लुक कुछ इस तरह से आ रहा है। तो ये था फ्रेंड्स आज का DIY और आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। घर की सारी दीवारों पे बस यही DIYs दिखेंगे और मैं ज़्यादातर वॉल डेकोर्स ही बनाती हूँ क्योंकि नीचे अगर मैंने कुछ रख दिया तो बच्चे तोड़ मरोड़ देंगे तो सारी मेहनत बेकार हो जाती है। और आज ये सब कुछ बनाने के चक्कर में ये छोटे छोटे पर्सन अनअटेंडेड रह जाते हैं और ये घर में तूफ़ान ले आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मैं करती हूँ इस तूफ़ान को थोड़ा सा कंट्रोल में और आपसे मिलती हूँ अगले vlog में। तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा। Bye bye.